मैं Madhu Chaudhary, associate professor in government Lohia college Churu. आज हम अप्लाइड entomology में general idea of damage caused by pest विषय पर चर्चा करेंगे, यानी कीटों के द्वारा सामान्यतः किस प्रकार के नुकसान पहुंचाए जाते हैं। Ways in which insects caused damage. Here, here we will discuss the number of ways the insect harm us, destroyers of crops and insect injuries to man and his animals. Destroyers of crops by chewing, by piercing and shucking, by boring, by gall making, by root eating, injuries by egg laying, injuries by nest making, injury due to mutualism and dissemination of plant disease. Insect injuries to man and animals, annoy and injury man and animals, inject venoms, make home in and on human and animal bodies, disseminate disease in man and animals, destroyers of useful articles. Destroyers of crop. प्रतिवर्ष लगभग 10% क्रॉप इंसेक्ट्स के द्वारा फीडिंग के लिए वो डिपेंड करते हैं क्रॉप पर, इसके द्वारा डिस्ट्रॉय की जाती है। इनके जो फीडिंग मेथड्स हैं वो अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं, जैसे फर्स्ट चेविंग। ऐसे इंसेक्ट जिनमें वेल डेवलप्ड स्ट्रॉन्ग मैंडिबल्स पाए जाते हैं और जिनमें हम कहें cutting and chewing type of mouth parts पाए जाते हैं, उनके द्वारा चेविंग की जाती है। ये प्लांट के एक्सटर्नल पार्ट जिसमें लीफ हैं, स्टेम, फ्लावर्स के पार्ट, उनको कट करते हैं और उनको स्वर्ड करते हैं, यानी निगल लेते हैं, भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। क्रॉप्स का काफ़ी पार्ट जो मवेशी हैं जैसे काउज, हॉर्सेस, इनके द्वारा गॉट ग्रेजिंग के द्वारा भी नष्ट किया जाता है, लेकिन एक बहुत बड़ा भाग इंसेक्ट्स के द्वारा भी नष्ट किया जाता है। वो इंसेक्ट्स जो प्लांट्स के ऊपर फीडिंग के लिए डिपेंड करते हैं उनको हम फाइटोफेगस इंसेक्ट्स बोलते हैं। और इसमें जो ऑर्डर इन्वॉल्व हैं इंसेक्ट्स के, वो ऑर्डर हैं ऑर्थोप्टेरा जिसमें ग्रास हॉपर्स आते हैं, कॉलियोप्टेरा जिसमें बीटल्स आते हैं, लेपिडोप्टेरा जिसमें कैटरपिलर्स आते हैं, और लेपिडोप्टेरा में जो बटरफ्लाइज हैं और मोथ हैं। लेकिन जो बटरफ्लाई के कैटरपिलर्स हैं, लार्वा हैं, वो मेनली कटिंग एंड चेविंग यहाँ पर करते हैं।
इनमें से बहुत सारे इंसेक्ट ऐसे हैं जो पौधों को और पत्तियों को बहुत ज़्यादा हार्म पहुंचाते हैं। ये लीव्स को स्केलेटोनाइज कर देते हैं, यानी बिल्कुल उनका कंकाल, उनके वेन्स शेष रहते हैं और प्लांट्स को बिल्कुल उनके जो लीव्स हैं, उनके ब्रांचेस हैं, उनको बहुत बुरी तरह से डिस्ट्रॉय करते हैं। 1922 में ग्रास हॉपर्स के द्वारा कनाडा में क्रॉप्स को इतना ज़्यादा नुकसान पहुंचाया गया कि जो पालतू जानवर थे उनको बचाने के लिए कि वो सरवाइव कर सकें, देश से बाहर भेजना पड़ा। पियर्सिंग एंड शकिंग टाइप, ऐसे इंसेक्ट्स जिनमें piercing and sucking type mouth part पाए जाते हैं, उनमें मैंडिबल्स और लेबियम लंबे सिलेंड्रिकल शार्पली पॉइंटेड बीक जिसको प्रोबोसिस कहा जाता है उसमें मॉडिफाई हो जाते हैं और उसके बाद वो बेंधते हैं, छेद करते हैं फ्रूट्स में, स्टेम्स में और लीव्स में, उनका सेप, उनका रस है उसको शक करने के लिए। इनके द्वारा जो होल किए जाते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, नज़र नहीं आते, लेकिन आफ्टर सेपिंग जब रस चूस लिया जाता है, पंचिंग के बाद वहाँ स्टेम के ऊपर, फ्रूट्स के ऊपर वाइट स्पॉट्स बन जाते हैं और इसके कारण जो फ्रूट हैं वो डैमेज भी होते हैं, डिस्ट्रॉय भी होते हैं। जो लीव्स हैं वो कर्लिंग हो जाती हैं। पियर्सिंग एंड शकिंग टाइप जो इंसेक्ट ऑर्डर्स हैं जिनमें piercing and sucking type mouth part पाए जाते हैं, उसमें हेमिप्टेरा ऑर्डर के इंसेक्ट आते हैं जिसमें बग हैं, स्केल इंसेक्ट्स हैं, एफिड्स हैं और लीफ हॉपर्स हैं। पियर्सिंग एंड शकिंग टाइप जो इंसेक्ट्स हैं, हेमिप्टेरा के जो इंसेक्ट हैं वो प्लांट के जो सेप हैं उनकी शकिंग के लिए मुख्य होते हैं, लेकिन मैन और एनिमल्स में भी ब्लड शकिंग करने के लिए डायोप्टेरा में जिसमें मॉस्किटोज आते हैं वो भी काफ़ी हद तक नुकसान पहुंचाते हैं और डिजीज़ ट्रांसमिशन में डिजीज जो संक्रमण फैलाया जाता है उसमें और जनरल ब्लड शकिंग मैन और एनिमल्स में की जाती है मॉस्किटोज़ के द्वारा। तो डायोप्टेरा मैन और एनिमल्स में मेन एग्जाम्पल है और ऑर्डर है, और हेमिप्टेरा के जो इंसेक्ट्स हैं वो प्लांट्स में सैप शकिंग के मेन एग्जाम्पल हैं।
बोरिंग इंसेक्ट्स जो अपनी फीडिंग के लिए इंटरनल प्लांट टिश्यूज़ पर डिपेंड करते हैं, उनको हम बोरर्स कहते हैं। इनकी एंट्रेंस टिश्यू के अंदर जनरली जो मदर इंसेक्ट होती है, उसके द्वारा किए गए ओविपोजिशन के कारण होती है। जब एग लेइंग करती है, शार्प ओविपोजिटर के द्वारा भेद कर जो टिश्यू है प्लांट का, तो एग्स की जब हेचिंग की जाती है तो आफ्टर हेचिंग जो डेवलपमेंटल स्टेजेस होती हैं इंसेक्ट की, उनके द्वारा इंटरनल प्लांट टिश्यूज़ को फीडिंग के रूप में, फूड के रूप में यूज़ किया जाता है। और इस तरह के जो इंसेक्ट होते हैं उनको हम बॉरर्स कहते हैं। बॉल बॉरर्स जिन इंसेक्ट ऑर्डर्स से बिलोंग करते हैं वो हैं कॉलियोप्टेरा, लेपिडोप्टेरा और Diptera. Borers of fruit are called worms, ये लेपिडोप्टेरा के होते हैं। जो सीड्स को बोर करते हैं या भेदते हैं उनको हम वीवल्स बोलते हैं, ये कॉलियोप्टेरा के होते हैं। और जो लीव्स को भेदते हैं उन्हें हम लीफ माइनर्स कहते हैं और ये डायप्टेरा के होते हैं। इसमें जो फर्स्ट टू ऑर्डर्स हैं, जिसमें यहाँ पर लेपिडोप्टेरा और कॉलियोप्टेरा है, इन दोनों के इंसेक्ट्स बार्क, कैम्बियम और हर्टवुड, इन तीनों स्टेम के पार्ट्स को भी बोर करते हैं, यानी स्टेम को काफ़ी हद तक, काफ़ी डेप्थ तक नुकसान पहुंचाते हैं और इसके साथ-साथ ये रूट को भी भेदते हैं या कहें कि रूट को भी बोर करते हैं। After boring they make galleries as they feed upon the internal tissue और लीफ फ्रास यानी कचरा छोड़ देते हैं जो प्लांट टिश्यू है उसके अंदर, और प्लांट को काफ़ी कमज़ोर बना देते हैं ये। यहाँ हम देख रहे हैं लीफ माइनर्स और टिश्यू कटर्स। तो ये, ये लीफ माइनर्स है। इस तरह के जब हम देखते हैं इस तरह की जब हम पत्तियों में कभी-कभी लाइनिंग्स देखते हैं, जाल जैसा बना रहता है वाइट वाइट, ये लीफ माइनर्स के कारण होता है। यहाँ जो लीफ का अपर और लोअर एपिडर्मल लेयर होता है, उसके, उसको डिस्ट्रॉय किए बिना जो लीफ है उसका इंटरनल टिश्यू है, उन सबको ये इंसेक्ट हैं वो भेदते चलते हैं। और इस तरह की लाइनिंग्स वहाँ हमें नज़र आती है क्योंकि जो मिडल टिश्यू है वो सारा डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो इन्हें हम कहते हैं लीफ माइनर्स। यहाँ ये टिश्यू डैमेज किया गया है, ये हम देख रहे हैं, ये टिश्यू डिस्ट्रॉय किया गया है इंसेक्ट के द्वारा। और जो अपर एपिडर्मल लेयर है उसके साथ साथ जो मिडिल टिश्यू है सारा सेल्स, उन सबको भी कट कर दिया गया है। Leaf damage by insects in different ways, तो कई तरीके से इंसेक्ट उनको डिस्ट्रॉय करते हैं। गॉल मेकिंग, कुछ इंसेक्ट्स जिसमें डायोप्टेरा के गॉल मिजेज और हाइमेनोप्टेरा के गॉल वास्प्स आते हैं, ये प्लांट्स को इंड्यूस करते हैं एक एक्सटर्नल आउटग्रोथ और हम कहें ट्यूमर फॉर्म करने के लिए, वहाँ ट्यूमर डेवलप हो जाते हैं, आउटग्रोथ्स होती हैं। ये अलग-अलग शेप और साइज़ के होते हैं और हम इन्हें गॉल्स बोलते हैं। गॉल का जो फॉर्मेशन है वो ओविपोजिशन जब किया जाता है इंसेक्ट के द्वारा प्लांट टिश्यू के अंदर, और जब उस टिश्यू में एग्स की हेचिंग के बाद जो डेवलपमेंट डेवलप्ड लार्वा है उसके द्वारा कुछ ऐसे केमिकल्स का सिक्रीशन किया जाता है कि उसके जो सराउंडिंग टिश्यू है प्लांट का, वहाँ पर ग्रोथ शुरू हो जाती है, आउट ग्रोथ शुरू हो जाती है। वहाँ के जो सेल्स हैं वो काफ़ी तेज़ी से डिवाइड होने लगते हैं और जो ये आउट ग्रोथ फॉर्म होती है इन्हें हम गोल गॉल्स बोलते हैं। गॉल्स इंसेक्ट को शेल्टर भी देती हैं, उसको फूड भी प्रोवाइड कराती हैं, जो भी डेवलपिंग लार्वल स्टेज वहाँ पर है इंसेक्ट का।
और अलग-अलग तरह के जो इंसेक्ट हैं वो अलग-अलग शेप और अलग-अलग साइज़ के गॉल फॉर्म करते हैं। एक ही तरह के जो इंसेक्ट हैं वो अलग-अलग प्लांट के ऊपर एक ही शेप और साइज़ के गॉल फॉर्म करते हैं, जबकि एक ही प्लांट के ऊपर एक ही समय में एक से ज़्यादा इंसेक्ट अलग-अलग तरह के शेप और साइज़ के गॉल फॉर्म कर सकते हैं। लेकिन काफ़ी हद तक ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं और कभी-कभी गॉल को देखकर ही हम ये पता लगा सकते हैं कि ये किस पर्टिकुलर इंसेक्ट के द्वारा बनाया गया गॉल होता है। डिफरेंट टाइप ऑफ गॉल्स यहाँ हम देख रहे हैं, अलग-अलग तरह के गॉल्स हैं। ये अलग-अलग शेप है गॉल्स का, बहुत सारे वेरिएशंस हमें इसमें मिलते हैं। ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के गॉल्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इंसेक्ट्स के द्वारा फॉर्म किए गए हैं। There is a marvellous variety of such insect homes built by the unwilling but helpless plants. तो ये पौधों के द्वारा नियंत्रित नहीं किया जाता ये लक्षण कि गॉल फॉर्म करना है कि नहीं करना। ये डेवलप होते हुए इंसेक्ट का जो स्टेज है, जो भी लार्वल स्टेज है, उसके द्वारा सिक्रीट किए हुए केमिकल्स के द्वारा कंट्रोल किया जाता है कि गॉल फॉर्म करना है। इसलिए अनविलिंग प्रोसेस है ये प्लांट के लिए कि वो ये इस प्रकार के आउटग्रोथ्स जो होते हैं वो फॉर्म करते हैं, जिन्हें हम गॉल्स बोलते हैं। Many of these galls seems to be practically harmless to the plants. However, the wheat joint worm, one of the worst pest of wheat, is a gall insect, and the grape phylloxera vine insect has destroyed thousands of acres of the most valuable vineyard in Europe and America. तो जनरली ये हार्मलेस होते हैं गॉल्स प्लांट के लिए, लेकिन कुछ ऐसे इंसेक्ट हैं जिनका नंबर ऑफ गॉल जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है प्लांट बॉडी के ऊपर तो वो होल प्लांट है, पूरे प्लांट को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और इसी का एग्जाम्पल है व्हीट जॉइंट वर्म और ग्रेप फाइलोजेरा।
रूट ईटिंग, जिस प्रकार ग्राउंड के ऊपर के प्लांट के जो पार्ट हैं जिसमें स्टेम, फ्लावर्स, लीफ, इन सब में सैप शकिंग की जाती है, उसी तरह से अंडरग्राउंड जो पार्ट है रूट के, उनमें भी सेम सैप शकर्स होते हैं, रूट बॉरर्स होते हैं और गॉल इंसेक्ट होते हैं। वो सारे के सारे चीज़ें भी ग्राउंड अंडरग्राउंड जो पार्ट हैं रूट प्लांट के, वहाँ भी की जाती हैं, वहाँ भी डिस्ट्रॉय किया जाता है जो प्लांट के पार्ट्स हैं उनको, और क्रॉप को इस तरह डैमेज किया जा किया जाता है इंसेक्ट्स के द्वारा। Woolly apple aphid Eriosema lanigranum में दो जनरेशन्स ज़मीन के ऊपर होती हैं, एग लेइंग होती है, लीफ शकिंग होती है, और उसके बाद में एक विंग्ड फॉर्म इसका होता है, पंख युक्त इसकी किस्म एक बनती है, और फिर ये माइग्रेट करता है और अंडरग्राउंड चले जाते हैं। फिर जो रूट्स हैं उनके ऊपर फीड करता है, फिर यंग वंस वहाँ बर्थ होता है उनका, और समर में ये रूट पर फीड करते हैं। उसके बाद में विंटर में विंगलेस मेल और फीमेल फॉर्म होते हैं, उनमें मेटिंग होती है, और फिर जो प्रोजेनी होती है, जो संतति होती है, वो ज़मीन के बाहर आ जाती है। और उसके बाद में जो एग प्रोडक्शन होता है, जो भी मेटिंग के बाद में इंडिविजुअल्स होते हैं उनके द्वारा, और अंडरग्राउंड डैमेज इनके द्वारा जो रूट है उसमें पहुंचाया जाता है। और कभी-कभी एडल्ट और निम्फ के द्वारा ये जो अंडरग्राउंड डैमेज होते हैं वो इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि पूरा प्लांट है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। इंजरी बाय एग लेइंग, लगभग पाँच परसेंट जो डैमेज होते हैं वो पौधों में और पेड़ों में ओविपोजिशन के कारण होते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं सिकाडा फीमेल है, और ये सिकाडा फीमेल ये इसका ओविपोजिटर है। ओविपोजिटर के द्वारा जो स्टेम है, ब्रांच होती हैं, उनको भेद कर ये स्टेम के जो टिश्यू है उसके अंदर एग लेइंग करते हैं, और उसके बाद में जहाँ इनके द्वारा एग लेइंग की जाती है, उसके आगे की जो ब्रांच है, वो ब्रांच डिस्ट्रॉय हो जाती है। उसका रीज़न ये होता है कि इसका जो ओविपोजिटर है, इसके द्वारा ये ये जो टहनी है या जो ब्रांच है, इसको स्प्लिट कर देता है, इसको फाड़ देता है और फिर ये एग लेइंग करता है। तो ये जो नुकसान होता है इसके द्वारा किया जाता है सिकाडा फीमेल के द्वारा, ये काफ़ी ज़्यादा होता है। इसके अलावा जो ट्री हॉपर्स हैं, ट्री क्रिकेट्स हैं, उनके द्वारा भी एग लेइंग की जाती है। लेकिन काफ़ी ऐसे जो हम कहें मेजॉरिटी में ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो एग लेइंग करने वाले होते हैं प्लांट टिश्यू के अंदर, कि उनकी एग लेइंग के बाद में जो डेवलपमेंटल स्टेजेस होती हैं वो अपने फूड के लिए जनरली उस पर्टिकुलर टिश्यू के ऊपर डिपेंड नहीं करती, वो सामान्यतः अपने फूड के लिए मूव कर जाते हैं वहाँ से। तो जो नुकसान होते हैं वो इसलिए कम हो जाते हैं कि एग लेइंग के लिए ही सिर्फ यूज़ किया जाता है उस पर्टिकुलर प्लांट टिश्यू को। इंजरी बाय नेस्ट मेकिंग, कुछ इंसेक्ट्स प्लांट्स के अलग-अलग पार्ट्स को यूज़ करते हैं अपने नेस्ट को बनाने के लिए, जिनमें हम यहाँ एग्जाम्पल देख रहे हैं लीफ कटर बी का, जो रोज़ के और जो दूसरे फॉलिएज हैं, दूसरी पत्तियाँ हैं, उनको यूज़ करते हैं। ये पत्तियों को जैसा हम यहाँ देख रहे हैं बिल्कुल सर्कुलर कट करती हैं, ये इसको मूव कर रही है, लेकर जा रही है, और फिर इसको थिम्बल शेप में या कोन शेप में जोड़ते हैं, इसको ये सीमेंटेड करते हैं, यानी जो इनका खुद का स्लाइवा है और इनके सिक्रीशंस होते हैं उनके द्वारा ये इनको जोड़ते हैं और फिर सेल फॉर्म करते हैं। कभी-कभी ये इन टुकड़ों को एक के बाद एक टनल के फॉर्म में जोड़कर भी अपने नेस्ट फॉर्म करते हैं, और इनके जो नेस्ट फॉर्म होते हैं उनमें ये स्टोर करते हैं नेक्टर, पोलन्स और एग्स। यहाँ एक दूसरा एग्जाम्पल हम देख रहे हैं, ये ट्रॉपिकल लीफ कटिंग आंट है एटा स्पीसीज की। ये बहुत सारे लीव्स को, काफ़ी बड़ी तादाद में लीव्स को इकट्ठा करते हैं अपने नेस्ट में, और फिर जो टुकड़े ये लेके जाते हैं लीव्स के और प्लांट्स के, उनको ये बिल्कुल शार्प फाइन पीसेस में कट करते हैं और जो खुद का एक्सक्रीटा होता है उसके साथ और जो दूसरे जो इंसेक्ट्स हैं उनके एक्सक्रीटा के साथ उसको मिक्स करके फिर ये उसकी खाद बनाते हैं और फिर ये ग्रो करते हैं एक पर्टिकुलर एक ख़ास तरह का स्पेसिफिक फंगस और उस फंगस को जो इनके लार्वा और एडल्ट हैं वो फूड के रूप में लेते हैं। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं ये आंट है, ये कट कर रही है इस लीफ को, यहाँ हम इसको देख रहे हैं और फिर ये इसको ले जाते हुए यहाँ अपने नेस्ट में हम देख रहे हैं कितनी खूब सारे यहाँ पर आंट्स हैं, ये सब ये सब लीव्स को लेकर जा रहे हैं। ये इनका नेस्ट यहाँ हम नज़र नज़र आ रहा है हमें अंदर ले जाते हुए। Injury due to mutualism. Mutualism में दो इंसेक्ट्स के बीच में इस तरह का रिलेशनशिप होता है कि वो एक दूसरे के लिए बेनिफिशियल होता है उनका रिश्ता। तो इसका एक एग्जाम्पल होता है आंट्स और एफिड्स के बीच में जो रिलेशनशिप है। एफिड्स अपने होस्ट प्लांट पर खुद नहीं पहुँच सकते, तो उनको उनके फूड जो भी होस्ट प्लांट है उसके रूट तक पहुँचाने का काम करते हैं आंट्स, और उनको बदले में मिलता है हनी ड्यू जिसका प्रोडक्शन किया जाता है एफिड्स के द्वारा। तो क्योंकि आंट्स को हनी ड्यू चाहिए होता है इसलिए वो आ, कि सरवाइव करें एफिड, उनको खुद पहुंचाते हैं उनके होस्ट प्लांट के रूट तक, और बदले में जो प्रोडक्शन होता है एफिड्स के द्वारा हनी ड्यू का वो मिलता है आंट्स को। तो ये एक एक म्यूचुअलिज्म देखा जाता है, एक रिश्ता जिसमें दोनों जो इंसेक्ट हैं उनको बेनिफिट होता है, लेकिन इसमें जो नुकसान है वो किसको होता है, उस क्रॉप को, उस प्लांट को होता है जिसके रूट्स तक पहुंचाया जाता है एफिड्स को, क्योंकि वो उस प्लांट को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ये कॉर्नफील्ड आंट लेसियस एलिनस और कॉर्न रूट एफिड एन्यूराफिस मेडिराडाइसिस इसके एग्स को कलेक्ट करता है विंटर में।
और उनको अपने नेस्ट में रखता है। स्प्रिंग में ये जो एग हैं वो हेच होते हैं और इनमें से निम्फ निकलते हैं। इन निम्फ को ये कैरी करते हैं अपने जॉज में और इनके होस्ट प्लांट जो कॉर्न प्लांट है उसके रूट तक पहुंचाते हैं। एफिड अपने होस्ट प्लांट तक जाने के लिए कम्प्लीटली डिपेंड करते हैं इन आंट्स पर, जो कॉर्नफील्ड आंट्स हैं। तो विंटर में ये इनको अपने जो नेस्ट है वहाँ सुरक्षित रख लेते हैं, फिर इनकी हेचिंग करके स्प्रिंग में ये इनके जो होस्ट प्लांट है वहाँ तक उनको पहुँचाते हैं। और बदले में जो एफिड्स के द्वारा हनी ड्यू प्रोड्यूस होता है वो इनको अपने फूड के रूप में आसानी से अवेलेबल हो जाता है, लेकिन नुकसान पौधों को होता है। डिसेमिनेशन ऑफ प्लांट डिजीजेस, लगभग 200 ऐसी बीमारियाँ हैं जो नोन हैं और ट्रांसमिटेड होती हैं इंसेक्ट्स के द्वारा। इनमें से लगभग 150 वायरल हैं, 25 फंगल हैं और 15 बैक्टीरियल और कुछ प्रोटोजोन्स के द्वारा ट्रांसमिटेड होती हैं, सॉरी फैलाई जाती हैं इन्फेक्शन। इंसेक्ट्स कई तरह से हेल्प करते हैं इन पैथोजेंस को इन्फेक्शन फैला सकें, ये उनको ये ट्रांसमिट करते हैं। इसमें जो इनके माउथ पार्ट्स हैं, जब सैप सकिंग होता है तो वो कंटामिनेटेड हो जाते हैं। ओविपोजिटर्स ड्यूरिंग एग लेइंग वो भी कंटामिनेटेड हो जाते हैं। अगर इन्फेक्टेड प्लांट में सैप सकिंग की जा रही है या ओविपोजिशन किया जा रहा है तो कई बार सैप सकिंग सैप सकिंग या ओविपोजिशन के दौरान जो इंजर होता है प्लांट टिश्यू, उस इंजर्ड प्लांट टिश्यू में जो होल हो गया है या जो पंच हुआ है उसके कारण भी इन्फेक्शन आसानी से फैलता है पैथोजेंस के द्वारा। तो जो इंसेक्ट हैं वो डिजीज़ को प्लांट्स में फैलाने में काफ़ी महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं, या कहते हैं कि उनका काफ़ी महत्वपूर्ण रोल होता है इसमें। और इंसेक्ट की जो पॉपुलेशन है या कहें कि जो पेस्ट पॉपुलेशन है उसको कंट्रोल करके हम काफ़ी हद तक ये जो डिजीज़ इनके द्वारा ट्रांसमिट की जाती हैं पैथोजेंस के द्वारा, उनको हम कंट्रोल कर सकते हैं।
तो इस प्रकार हमने देखा कि क्रॉप्स में क्या क्या किस प्रकार से नुकसान पहुंचाए जाते हैं इंसेक्ट्स के द्वारा। नेक्स्ट वीडियो वीडियो में हम देखेंगे कि जो ह्यूमन बीइंग्स हैं उनमें और जो बाकी एनिमल्स हैं उनमें किस प्रकार के नुकसान पहुंचाए जाते हैं इंसेक्ट्स के द्वारा। Thank you.